ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू साधर जैसी कृष्टन हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशीफल यह राशीफले 10 अगस्त 2022 बुदुवार का दिन है स्रावन महा के शुकलपक्ष की त्रयोदशीती थी है पूर्वा साड़ा नामक नक्षत्र होगा तथा धनू राशी हो तो धनिया खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं हरा धनिया सूखा धनिया या फिर धने की डाल राहुकाल जो कि दो पहर 12 बज़े से शुरू होकर के एक बचके 30 मिट तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब्या मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाह हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के यदि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूर देव मकर राशी में राहु ग्रह मेंस राशी में तथा केतू ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे। इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मिठुन सिंग तुला धनु एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिख भागिशा ले रहने वाली है। करिक्षित्र में इनको उन्नती और प्रगती प्राप्त हो सकती है। इसके अलावा आर्थिक फाइदा भी इनको प्राप्त हो सकता है। धनलाप के सांसाथ उन्नती और प्रगती होगी और जो कारी इनके द्वारा किया जाएगा उसमें भी इनको अच्छा फाइदा होने का सं योग बन रहा है तो कुल मिला करके छे राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा अब हम आपको मेस से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतक जरू देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भरुपूर सद उप्योग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य शंबंदी महत्पूर्ण योजनाये बनेगी प्रापर्टी या पैत्रिक संपत्ती संबंदी कोई कार्यदी रुकावट आ रहा है तो उसकी रुकावटे समाप्त हो जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वेचारिक मध्वेद उत्पन न हो सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सायोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुपफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियों के परती आपका रुजान बढ़ेगा राजनितिक संपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए वाहन के खरीदने संबंदी योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया हुआ है तो वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई के प्रती गंभीर रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिंदगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नयापन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानशिक व शारीरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रबाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित महतुपूर्ण नेने लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भाउकता वश बिलकुल न करे बुद्धि मत्ता तथा चतुराई से आपको प्रत्यक कारी करना चाहिए और उपाई के रूप में गणेश जी को कोई भी मीठी वस्तु चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्यपूर्ण तथा उच्च पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय व्यतित होगा इसे आपके मान सम्मान में व्रद्धी होगी तथा नई उपलब्दी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हत्यार डाल देंगे कोई भी महत्यपूर्ण काम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करे जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक माच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंख रासी की घर के बदलाव अथवा नवीनी करन संबंदी योजनाओं तयार होगी इन योजनाओं को कारी रूप देने में आपको अधिक समय वितित होगा आर्थी किस्थिती बहतर रखने के लिए बजट बनाकर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए विक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नई नोकरी या नए काम की आप शुरुवात कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वो आगी चल करके आपको अच्छा फाइड़ा देगा और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोड केज अस्वा प्रापर्टी से संबंदित रुके हुए काम आपके पक्ष में हो जाएंगे और फैसला आपके पक्ष में आएगा जैसे आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी रिस्तेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी वा सूजबूच की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधानी बरते चोटी सी गलती से बहुत अधिक धन हानी हो सकती है बहतर होगा कि इन गतिविधियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी या हरी घांस खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आबाज को अवश्य शुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबू तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा में अंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तेदारों की आबा जाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरवाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तेदारों के साथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं इसलिए बहुत अधिक चोकरना रहने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा को नजर अंदास न करे उपाई के रूप में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रष्टिक रासी की धार्मिक संस्थाओं के साथ सेवा संबंदी कारियों में रूची लेना आपको मानसिक सुकुन देगा सांथी समाज में आपका मानसमान तथा रुतबा भी बढ़ने वाला है इस समय अपने लक्ष के प्रती आप पूर्ण रूप से एकागर चित तथा गंभीर रहे सफलता आपका अवश्य ही प्राप्त होगी वहन खरीदने की योजना यदि आप बना रहे हैं तो कुछ समय के लिए इस्तगित आपको करना चाहिए और आर्थिक मामले अभी पूरवहत रहेंगे अनावश्यक खर्चों पर कटोती करें तथा धैर ये बना करके रखे और कर्ज यदि आप लेने जा रहे हैं तो उसको भी आपको कुछ दिनों के लिए रोक करके रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप देवी जी को सिंदूर चणाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की आपको शारीरित था मानसिक शुकून पाने के लिए धार्मिक और अध्याट्मिक गती विदियों में कुछ समय व्यतीत करना होगा प्रापर्टिय अथा वाहन की खरीत फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ती विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन न हो सकता है ध्यान रखे सावधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की साहता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करने से आपको मानशिक शांती अनुभव होगी और पड़ाई के लिए जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं उनको मनोवांशित परिनाम की प्राप्ती होगी जिससे उनका होसला और आत्मेश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्भराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके मनोबल तथा आत्मेश्वास को बढ़ाएंगे सामाजिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी आपको उपलबधियां प्राप्त होगी सुम्मितव आदर्श बना करके रखना अति आवश्यक है आर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परन्तु यह ताथका लिखे इसलिए ज़्यादा परिशान होनी क्या उशक्ता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको फाइदा होगा धनलाब होगा यदि आप लगन तथा एकागर चित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कार्य से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समभी वतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है और उपाई के रूप में पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए है हमारे इस ज्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजे आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी क्रश्न सादर धन्यवाद